Hey friends, this is PoojaAgnihotri. आज के इस वीडियो में हम गंगा की ट्रिब्यूटरीज़ के बारे में पढ़ेंगे कि ये कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं, कहाँ कहाँ फ्लो करती हैं, इनका माउथ यानी डेस्टिनेशन लोकेशन क्या है, क्या ही स्पेशलिटीज़ हैं, ये सारी चीज़ों का आज हम इस वीडियो में कवर अप करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि गंगा जो है ये हमारी इंडिया की नेशनल रिवर है और ये एक ऐसी इंडियन रिवर है जिसे सॉन्ग के नाम से भी जाना जाता है। ये पेरिनियल रिवर का बेस्ट एग्जाम्पल है। अदर एग्जाम्पल्स जो हैं वो झेलम, चिनाब, रवि, व्यास और सतलज हैं, जो कि ट्रिब्यूटरीज हैं किसकी, इंदस रिवर की। सबसे पहले वाले वीडियो में इंदस जो रिवर सिस्टम बताया था उसमें ही बताया था कि इंदस की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो जेसी रब से याद रखिएगा, झेलम, चिनाब, रवि, व्यास और सतलज हैं। गंगा रिवर जो है वो उसकी लेंथ है twenty five hundred and thirty kilometres यानी दो हज़ार पाँच सौ तीस किलोमीटर इसकी लेंथ है। और कहीं कहीं बुक्स में इसकी लेंथ जो है वो दो हज़ार पाँच सौ दस किलोमीटर्स भी दी है और कहीं कहीं इसकी लेंथ जो है वो two thousand five hundred twenty five kilometres भी दी है। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। मैक्सिमम जगह जो इसकी लेंथ गंगा की मेंशन है वो पच्चीस दस किलोमीटर और हम कह सकते हैं कि दो हज़ार पाँच सौ तीस किलोमीटर ही मेंशन है। और ये याद रखिएगा कि गंगा जो है वो भारत में बहने वाली सबसे लंबी नदी है, जो ओरिजिनेट होती है कहाँ से, उत्तराखंड में जो हमारे कुमाऊं हिमालयाज़ हैं वहाँ गोमुख के पास गंगोत्री ग्लेशियर से ये ओरिजिनेट होती है और वहाँ पे इसको भागीरथी के नाम से जाना जाता है। गंगा की कुछ राइट और लेफ्ट ट्रिब्यूटरीज़ हैं, वो भी मैंने आपको बताई थी कि इसकी जो राइट की ट्रिब्यूटरी है उसमें सबसे बड़ी जो ट्रिब्यूटरी है और सबसे लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी गंगा की जो मानी जाती है, लॉन्गेस्ट याद रखिएगा, लार्जेस्ट नहीं यहाँ पे मैंने बोला, यहाँ पे लॉन्गेस्ट की बात की, यानी लंबाई में सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी जो गंगा की मानी जाती है वो है यमुना, जो कि इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। सोन है, पुनपुन है, दामोदर है, कर्मनाशा है और टोंस है, जिसे हम तमसा नदी भी कहते हैं। इसी तरह जो गंगा की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज़ हैं वो हैं गोमती, गंडक, घाघरा, कोसी, राप्ती, शारदा और रामगंगा। घाघरा को मैंने आपको बताया था कि ये गंगा की लार्जेस्ट यानी सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है, कौन सी, घाघरा। और दूसरे नंबर की लार्जेस्ट कौन है, वो यमुना है। तो इन दोनों के डिफरेंस को ज़रूर याद रखिएगा कि यमुना जो है वो लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है गंगा की, लंबाई में सबसे नंबर वन पे है, बट घाघरा जो है वो लार्जेस्ट है, यानी बड़ी सबसे ट्रिब्यूटरी जो है वो घाघरा है, जिस लार्जेस्ट की लिस्ट में सबसे नंबर वन पे घाघरा आएगा और दूसरे नंबर पे यमुना आएगा, बट लॉन्गेस्ट की लिस्ट में सबसे नंबर वन पे हमेशा यमुना आएगा। तो इस, इन दोनों के डिफरेंस को प्लीज़ याद रखिएगा और कंफ्यूज मत होइएगा। तो चलिए अब इसकी सबसे पहले सारी ट्रिब्यूटरीज़ को देख लेते हैं। इनका ये टेबल मैंने यहाँ पे पूरा प्रेजेंट कर रखा है जिसमें सारी चीज़ें हैं जो भी इंपॉर्टेंट है, जिनसे एग्जाम में क्वेश्चंस फॉर्म होते हैं, फ्रेम होते हैं, वो सारी चीज़ों को इन इस टेबल में मैंने मेंशन कर रखा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यमुना का देखते हैं। तो यमुना की लेंथ जो है वो one thousand three hundred and किलोमीटर्स है। ये ओरिजिनेट होती है यमुनोत्री ग्लेशियर से, सोर्स है इसका सप्तऋषि कुंड। ये मैंने आपको गंगा वाले वीडियो में यमुना को जहाँ एक्सप्लेन किया था वहाँ पे ये चीज़ क्लियरली बताई थी कि यमुना जो है वो ओरिजिनेट करती है यमुनोत्री ग्लेशियर से और इसका सोर्स जो है वो सप्तऋषि कुंड है। ये फ्लो करती है उत्तराखंड में, उत्तर प्रदेश में और इसकी मेनली जो है ये उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में जो है वो फ्लो करती है, हिमाचल प्रदेश में फ्लो करती है, दिल्ली में और हरियाणा में। इन पाँच स्टेट्स में मेनली यमुना रिवर जो है वो फ्लो करती है। इसकी बैंक्स में जो सिटीज़ हैं वो यमुना नगर है, दिल्ली है, फरीदाबाद है, आगरा, इटावा, प्रयागराज, ये सारी जो सिटीज़ हैं ये इसकी बैंक पे हैं। उसके बट अगर आपसे ये पूछा गया यमुना जो है वो मेनली कहाँ दो जगह पे फ्लो करती है तो वो उत्तराखंड और यूपी है। रेस्ट जो है वो हिमाचल प्रदेश, दिल्ली और हरियाणा में फ्लो करती है। इसकी ट्रिब्यूटरीज जो हैं वो हैं चंबल, बेतवा, केन, टोंस, गिरी, काली, सिंध, आसन, ये सारी जो हैं ट्रिब्यूटरीज हैं, सहायक नदियाँ हैं किसकी, यमुना की। मैंने आपको बताया था यमुना की जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं वो हैं चंबल, बेतवा, केन, सिंध और भगेन। और लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज जो यमुना की हैं वो हैं हिंडन, टंस, गिरी, ऋषिगंगा, हनुमान गंगा, ससुर खदेरी, ये सारी जो हैं ये लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं किसकी, गंगा की, वो सॉरी यमुना की। गंगा वाले वीडियो में मैंने जहाँ यमुना को एक्सप्लेन किया तो वहाँ फ्लो चार्ट में मैंने लेफ्ट और राइट ट्रिब्यूटरीज को प्रॉपर मेंशन किया, तो उस वीडियो में जाके आप चेक कर लीजिएगा। और ये याद रखिएगा कि यमुना की जो लॉन्गेस्ट ट्रिब्यूटरी है, सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी है वो कौन सी है, चंबल है, फॉलोड बाय सिंध, बेतवा और केन। अब यमुना जो है इसका जो डेस्टिनेशन लोकेशन है, इसका जो मुहाना है वो है इलाहाबाद के पास गंगा में त्रिवेणी संगम, जहाँ पे हर बारह साल पे कुंभ मेला जो है वो लगा लगता है वहाँ पे, यानी ये कुंभ मेला की साइट है, कौन सी, त्रिवेणी संगम। फिर आता है रामगंगा नदी। रामगंगा नदी की जो लेंथ है वो 690 किलोमीटर है। ये ओरिजिनेट होती है उत्तराखंड स्टेट से, फ्लो करती है उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में, और इसकी जो ट्रिब्यूटरी, मेन ट्रिब्यूटरी है वो है खून, और इसका जो मुहाना है वो है गैंजेस। फिर आते हैं यानी फिर आता है घाघरा। घाघरा को हम करनाली नाम से भी जानते हैं। इसकी लेंथ जो है वो एक हज़ार अस्सी किलोमीटर है। ये जो है ओरिजिनेट होती है मापचुंग ग्लेशियर से, मपसातुंग जो कि नेपाल में टिबेटन प्लेट्यू है वहाँ से ओरिजिनेट होती है। वहाँ पे कौन सा ग्लेशियर है, मापचुंग ग्लेशियर, वहीं से ghagra river जो है वो ओरिजिनेट होती है और फ्लो करती है तिब्बत में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, इन तीनों जगह पे ये फ्लो करती है। इसकी जो ट्रिब्यूटरीज़ हैं वो हैं हिमनत, शारदा, करनली, कुवाना, राप्ती और चौकिया। ये किसकी ट्रिब्यूटरीज़ है, ghagra river की हैं। और इसका जो मुहाना है, जो इसका डेस्टिनेशन लोकेशन है वो है छपरा के पास गंगा में ही। फिर आता है गंडक रिवर। गंडक रिवर को हम शालीग्रामी और नारायणी के नाम से भी जानते हैं। नारायणी गंडक को हम बोलते हैं नेपाल में। इसकी जो लेंथ है वो 425 किलोमीटर की है। ये ओरिजिनेट करती है नेपाल तिब्बत सीमा पर मुस्ताक के पास महाभारत श्रेणी से। ये फ्लो करती है नेपाल और बिहार में। और इसकी जो ट्रिब्यूटरीज़ हैं, सहायक नदियाँ हैं, वो हैं काली गंडक, त्रिशूल, गंगा। ठीक है, काली गंडक, त्रिशूल और गंगा किसकी ट्रिब्यूटरीज हैं, गंडक रिवर की। और इसका जो मुहाना है, जो डेस्टिनेशन लोकेशन है वो है नियर हाजीपुर इन गंगा।
फिर हम देखते हैं कोसी, जिसे हम अरुण के नाम से भी जानते हैं और कोसी को ही हम बिहार की शोक नदी भी बोलते हैं। इसकी जो लेंथ है, लंबाई है, वो 730 किलोमीटर की है। ये ओरिजिनेट करती है इन नेपाल नेपाल से जो सप्तकोशी की जो गोसाई धाम जिसे हम बोलते हैं, वहाँ से ओरिजिनेट करती है नेपाल की पहाड़ी पे। ठीक है, नेपाल के जो हिल्स हैं, माउंटेन्स हैं, वहाँ पे एक सप्तकोशिकी नाम का जिसे हम गोसाई धाम कहते हैं, वहाँ से कोसी रिवर जो है वो ओरिजिनेट करती है। और जब ये बिहार में फ़्लो करते हुए जाती है तो वहाँ पे इसे बिहार की का जो है वो शोक कहते हैं, यानी बिहार की शोक नदी के नाम से कोसी रिवर को वहाँ पे जाना जाता है, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं सौरो ऑफ बिहार। ये फ्लो करती है नेपाल और बिहार में। इसकी जो सहायक नदियाँ हैं वो हैं इंद्रावती, तामुर, भरुण, सॉरी इंद्रावती, तामुर, अरुण और कोसी। ये सहायक नदियाँ हैं किसकी? अरुण की, यानी जिसे हम कोसी कहते हैं। इसका जो मुहाना है वो है मनिहारी से 32 किलोमीटर अगर हम पश्चिम में जाएं तो गंगा रिवर में जाकर ये मिल जाती है फाइनली। चंबल रिवर जो है इसकी लेंथ है 960 किलोमीटर और कहीं कहीं बुक में 965 किलोमीटर भी दी गई है, तो दोनों ही याद रखिएगा, जो भी ऑप्शन में दिखे उसे टिक कर दीजिएगा। और इसका जो ओरिजिनेशन पॉइंट है जहाँ से चंबल रिवर ओरिजिनेट होती है वो है मऊ के पास जाना पाव पहाड़ी से। ये मध्य प्रदेश में महोबा में पड़ती है। कौन सी? मऊ के पास जाना पाव पहाड़ी से ये ओरिजिनेट करती है। कौन सी रिवर? चंबल रिवर। फ्लो करती है ये मध्य प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में और राजस्थान में। इसकी जो सहायक नदियां हैं वो हैं काली सिंध, सिप्ता, पार्वती और बनास। ये किसकी सहायक नदियां हैं? चंबल की सहायक नदियां हैं। और इसका जो मुहाना है, जो डेस्टिनेशन लोकेशन है वो है कि इटावा से 40 किलोमीटर ईस्ट में अगर हम जाएँ तो यमुना में जाकर ये मिल जाती है। फिर हम बात करते हैं सोन नदी की, तो सोन नदी की जो लेंथ है वो है 770 किलोमीटर और कहीं कहीं इसको 780 किलोमीटर भी दिया है, तो दोनों ही याद रखिएगा। ये ओरिजिनेट करती है अमरकंटक की पहाड़ियों से जो कि मध्य प्रदेश में है और ये फ्लो करती है मध्य प्रदेश और बिहार में। इसकी जो सहायक नदियाँ हैं वो हैं रिहांद और कुन्हल। और इसका जो मुहाना है, जो डेस्टिनेशन लोकेशन है वो है मनेर पटना से वेस्ट गंगा रिवर में, यानी मनेर पटना से जो वेस्ट में गंगा रिवर पड़ती है, यानी पश्चिम की तरफ जो गंगा रिवर पड़ती है उसमें जाकर सोन नदी जो है वो मिल जाती है। फिर आता है बेतवा। बेतवा को जो है ये यमुना की ही ट्रिब्यूटरी है। आ, मैंने आपको बताया था कि बेतवा, केन, सिंध, चंबल ये सारी यमुना की ट्रिब्यूटरीज़ हैं मेनली। और इसकी जो लेंथ है ये 480 किलोमीटर की है। ये ओरिजिनेट करती है भोपाल के पास जो हिली रीजन है उसके उबेदुल्लागंज के पास से, यानी जो मध्य प्रदेश में वहाँ से ये ओरिजिनेट करती है, फ्लो करती है मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में। और ये जाकर मिल जाती है कहाँ पे, इसका जो डेस्टिनेशन लोकेशन है वो फाइनल लोकेशन है हमीरपुर के पास जो यमुना रिवर फ्लो करती है उसमें जाकर बेतवा नदी जो है ये मिल जाती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज थी गंगा रिवर की। गोमती जो है ये भी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी है किसकी, गंगा की। तो इसका जो है ये लेंथ है 475 किलोमीटर है। ये ओरिजिनेट होती है पीलीभीत जो कि यूपी में है। तो हम कह सकते हैं जो गोमत ताल है निहालपुर में, गोला गोकर्णनाथ के पास उत्तर प्रदेश में, वहाँ से जो फुलहार झील है वहीं से ये ओरिजिनेट करती है हमारी गोमती नदी और ये फ़्लो करती है लखनऊ में, सुल्तानपुर में, जौनपुर में। इस ये सारी सिटीज़ जो हैं Gomti River की बैंक्स पे लोकेटेड हैं। और ये इसकी जो सबसे बड़ी ट्रिब्यूटरी है, जो हम कह सकते हैं कि राइट साइड की ट्रिब्यूटरी है किसकी, गोमती की, वो है सई नदी। कौन सी? सई नदी। और मैदानी क्षेत्र से निकलने वाली ये रिवर है गोमती नदी जो है, ये मैदानी क्षेत्र से निकलने वाली नदी है और ये जाकर आ, मिल जाती है। इसका जो मुहाना है, जो डेस्टिनेशन लोकेशन है, वो है गाजीपुर में। फाइनली जाकर गंगा नदी में जो है ये मिल जाती है। तो इसका जो डेस्टिनेशन लोकेशन हुआ वो गाजीपुर में गंगा नदी है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज थी गंगा रिवर की और मैंने आपको लेफ़्ट और राइट पहले ही बता दिया था। यहाँ पे एक टेबल फॉर्म में सारी चीज़ों को इंक्लूड कर दिया। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं कि जो लेफ़्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज हैं गंगा रिवर की वो हैं गोमती, गंडक, घाघरा, कोसी, राप्ती, शारदा और रामगंगा। और जो right-bank tributaries हैं गंगा रिवर की वो हैं यमुना, सोन, पुनपुन, दामोदर, कर्मनाशा और टोंस। और फिर ये याद रखिएगा कि यमुना जो है वो यमुनोत्री ग्लेशियर से ओरिजिनेट होती है, सप्तऋषि कुंड से। बेतवा जो है वो विंध्या रेंज से, केन जो है वो कैमूर हिल्स से ओरिजिनेट होती है, सोन नदी जो है वो अमरकंटक प्लेट्यू से ओरिजिनेट होती है और चंबल नदी जो है वो मालवा प्लेट्यू से ओरिजिनेट होती है और इसे जो है वो बांस बानस के नाम से भी जाना जाता है। और फिर ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। यमुना और गंगा का जो वीडियो है वो इससे पहले ही मैंने प्रोवाइड कर रखा है, उसमें सारी चीज़ों को मैंने वहाँ पे मेंशन कर रखा है। और देखिए जो सारी चीज़ें मैंने इस वीडियो में ट्रिब्यूटरीज के बारे में बताई उसका एक कंप्लीट चार्ट मैंने लास्ट में मेंशन कर दिया है, तो इसका स्क्रीनशॉट लेके आप इसको ईजिली जो है वो याद कर सकते हैं, कहीं पे भी लिख के बना के भी आप इसे याद कर सकते हैं, बहुत सिंपल वे में है। तो अभी के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में जो है वो हम पेनिनसुलर रिवर्स के बारे में पढ़ेंगे, जो हमारी प्रायद्वीपीय नदियां हैं, जो पेनिनसुलर रिवर्स हैं जो हमारी वेस्ट में फ़्लो करती हैं और ईस्ट में फ़्लो करती हैं, और उनकी क्या ट्रिब्यूटरीज़ हैं, कहाँ से ओरिजिनेट करती हैं, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं पेनिनसुलर रिवर से रिगार्डिंग वो अब हम नेक्स्ट वीडियोज़ में पढ़ेंगे। तो आगे की इन्फॉर्मेशन के लिए, आगे की क्लासेस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ। Till then bye, take care, thank you for watching my video, bye.